नमस्कार, आप Live Cities देख रहे हैं। मैं हूं गरिमा भारती। Bihar विधानसभा चुनाव को लेकर जो नतीजे आए हैं वो सबों के सामने हैं। उसकी अगली सुबह हम बैठे हैं उस पर बातचीत करने के लिए, जिसके लिए हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट ज्ञानेश्वर मौजूद हैं। सबसे पहले चर्चा इस बात पर कि एग्जिट पोल्स आए, फैसला उसके उलट आया। उसके बाद जैसे ही रिजल्ट सामने आए, Patna की सड़कों पर नीतीश कुमार की बहार दिखाई दे रही है। तो फिर से कैसे नीतीश कुमार, क्या एलिमेंट्स काम कर रहे हैं इसके पीछे?
देखिए, फिर से नीतीश कुमार, आपने बिल्कुल सही कहा।
जी।
अब सवाल है कि ये हुआ कैसे, कहाँ तेजस्वी यादव गौन हो गए और कहाँ नीतीश कुमार फिर से आगे आ गए।
जी।
लेकिन यदि Bihar में फिर से नीतीश कुमार हैं तो उसके पीछे की सबसे बड़ी वजह भाजपा है। आपने देखा कि फिर से नीतीश कुमार तो जरूर हो रहे हैं, लेकिन सबसे बड़ी पार्टी एनडीए में बीजेपी बनकर उभरी है।
जी। जी।
और पूरे चुनाव अभियान के दौरान या कहें कि चुनाव प्रचार के दौरान या मतदान के दौरान, देखिए आपने एक बात को गौर किया होगा, ग्राउंड जीरो पर आप भी थीं, आप भी मधेपुरा और सहरसा और ये तमाम इलाकों में गई थीं कि बीजेपी के खिलाफ कोई एंटी इनकम्बेंसी नहीं थी।
बिल्कुल। हम्म।
नीतीश कुमार के वोटों में बिखराव था, बिखराव का ही परिणाम निकला कि नीतीश कुमार की सीटें कम हो गई।
जी।
और बिखराव भी कैसे था? बिखराव देखिए, Bihar में कई पार्टियां एनडीए और महागठबंधन के अलावा चुनाव लड़ रही थी। लोजपा जदयू के खिलाफ चुनाव लड़ रही थी, उनका मुख्य मकसद जदयू को हराना था।
जी।
पप्पू यादव भी लड़ रहे थे, उपेंद्र कुशवाहा भी लड़ रहे थे और भी कई लोग लड़ रहे थे। लेकिन चिराग पासवान न माया मिली न राम वाली स्थिति में पहुंच गए। उन्होंने नुकसान तो सीटों के मामले में जरूर नीतीश कुमार को पहुंचा दिया, लेकिन उन्हें क्या मिला?
जी। एक सीट मिली।
एक सीट मिली, वो भी उनके पास रहेगी कि नहीं रहेगी यह कहना। अब ये जो उनके जीते हुए विधायक हैं मटिहानी में, वह उनकी इच्छा है कि वे कहाँ रहें और कहाँ नहीं रहें।
जी।
तो नीतीश कुमार फिर से हो गए क्योंकि उनके साथ ब्रांड नरेंद्र मोदी।
बिल्कुल, आपने ग्राउंड जीरो की जिस तरह से बात की, हम भी लोगों से बात करते थे तो लोग मोदी के चेहरे पर एनडीए को वोट देना चाहते थे।
देखिए, मोदी के खिलाफ बिल्कुल गुस्सा नहीं था, मोदी के खिलाफ बिल्कुल गुस्सा नहीं था।
जी।
नीतीश कुमार से लोग खपा थे। लेकिन एक बात गरिमा ध्यान करने की है कि जिस आधार वोट की नीतीश कुमार बात करते हैं, Bihar में तीन चरणों में चुनाव हुआ।
जी।
पहले चरण के चुनाव में वह आधार वोट माले के कारण, चूंकि महागठबंधन में माले चला गया था, उसके कारण उसमें बिखराव दिखा और नीतीश कुमार का जो आधार वोट है, अति पिछड़ा का वोट, वो वोट जो है महागठबंधन में गया। इसी का परिणाम निकला कि पहले चरण का जो चुनाव हुआ, फिर उनके जो परिणाम आए हैं उसमें महागठबंधन स्पष्ट अनुमान से अधिक बढ़त हासिल की और परिणाम भी आए।
जी।
लेकिन दूसरे और तीसरे चरण में देखिए, दूसरे और तीसरे चरण में नीतीश कुमार और बीजेपी, मुख्य रूप से बीजेपी, देखिए पहले चरण में जब नरेंद्र मोदी आए थे तब उनका प्रचार भी जो है वो नरेंद्र मोदी की तरह नहीं लग रहा था, लेकिन दूसरे चरण और तीसरे चरण के लिए नरेंद्र मोदी ने जिस तरीके से बातें की और नीतीश कुमार, देखिए एक जो एलिमेंट, देखिए जो नए लोग थे या नई उम्र के मतदाता थे, वो रोजगार और ये तमाम सारी बातें कर रहे थे, लेकिन एक बड़ा तबका जिसे नीतीश कुमार यह बताना चाह रहे थे कि देखो यदि वो आया तो फिर 1990 और 2005, तो जो बूढ़े बुजुर्ग लोग थे, जो नीतीश कुमार कह रहे थे अपने माता से पूछो, अपने पिता से पूछो, तो उन्हें वो दौर स्मरण कराया गया और इसका परिणाम भी निकला।
जी। जी।
इसका परिणाम भी निकला क्योंकि वो जंगल राज से जो कहा जाता है उससे बचना चाहते थे। हालांकि तेजस्वी यादव कह रहे थे कि यह नई सोच की सरकार होगी, युवा सोच की सरकार होगी, लेकिन नीतीश कुमार जो मैसेज लोगों के पास भेजना चाहते थे, और नीतीश कुमार, देखिए एक बात तो गरिमा मानना होगा कि आप कुछ भी कह लें, नीतीश कुमार के राजनीतिक जीवन पर व्यक्तिगत आक्षेप नहीं लगा सकते। भ्रष्टाचार का आक्षेप आप नीतीश कुमार के साथ रहने वाले लोगों पर, उनके अधिकारियों पर आप आक्षेप लगा लें, लेकिन नीतीश कुमार के राजनीतिक जीवन में और सार्वजनिक जीवन में आप आक्षेप नहीं लगा सकते हैं। ये उनकी यूएसपी रही या यूएसपी है कि जो हमारे सामने लड़ रहे थे या लड़ रहे हैं उनके लिए अपना परिवार ही पूरा Bihar है और मेरे लिए पूरा Bihar ही मेरा परिवार है। आपने देखा, आज भी देखेंगे, कल भी देखेंगे, नीतीश कुमार ने अपने राजनीतिक जीवन में अपने किसी परिवार को, अपने किसी सगे संबंधी को, हाँ, हाँ उनके बेटे भी हैं, हाँ, हाँ उनके बेटे भी हैं, उन्होंने किसी को आगे नहीं बढ़ाया और यह परंपरा नहीं शुरुआत की कि हम वंशवाद, हम नहीं तो ये नहीं, ठीक है ना।
जी। हाँ, ये बड़ी बात है, जबकि उनके बेटे भी उस लायक है। जी। हम्म। सारे लोग अलग-अलग बैकग्राउंड से हैं जेडीयू में।
हाँ, तो ये व्यक्तिगत आक्षेप आप नीतीश कुमार पर, और नीतीश कुमार मुझे याद है उनके घर गई थी, जो हाँ उनका पैतृक घर है आ, कल्याण बिघा, वहाँ जो उनके पड़ोसी कह रहे थे।
जी।
और दूसरी बात नीतीश कुमार के बारे में जो बात कही जाती है, देखिए आपने यह नीतीश कुमार Bihar में दंगा फसाद नहीं होने देते हैं, Bihar में शांति व्यवस्था। महिलाओं का जो नीतीश कुमार बार बार कहते हैं कि मर्द भटक जाते हैं लेकिन महिलाएं मेरे साथ होती हैं। आप शहरी महिलाओं से भी बात आपने भी की थी, लोग कहते थे, महिलाएं कहती थी कि आज रात में 11 बजे भी हम Patna की सड़कों पर या गांव की सड़कों पर हैं तो यह नीतीश कुमार की देन है, जहां कोई खौफ नहीं है, जहां कोई भय नहीं है।
जी।
तो ये नीतीश कुमार की जो यूएसपी थी। और आप इस बात को गौर कीजिए, जनादेश आया, आपने कोई शोर शराबा हंगामा, Bihar की जनता को सलाम करना चाहिए।
जी।
आपने कोई शोर शराबा देखा?
नहीं, अभी तक नहीं।
आपने कहीं कोई हर्ष फायरिंग देखी? आपने कहीं कोई ऐसा उपद्रव देखा जिससे लगा कि नहीं हमने किसी को हरा दिया है तो अब तो बदला ले लेना है?
हम्म।
हा? हा? तो जनादेश Bihar की जनता ने बहुत ही शालीनता के साथ स्वीकार किया है। हालांकि नीतीश कुमार की सीटें कम हो गई हैं, लेकिन नीतीश कुमार नीतीश कुमार हैं।
जी, ये तो बात एलिमेंट्स की हो गई। अब आपने कहा कि नीतीश कुमार पूरे Bihar को अपना परिवार मानते हैं, तो आपको क्या लगता है कि इस पूरे प्रकरण के दौरान जो चुनाव में हुआ, पक्ष में कौन रहा और उनके विपक्ष में अंदर से कौन रहा?
हम्म। देखिए, पक्ष और विपक्ष, चिराग पासवान ने सबसे अधिक नुकसान पहुंचाने की कोशिश की, नुकसान पहुंचाया भी।
जी। जी।
देखिए, सबन मतदाताओं में नाराजगी दिखी, यह बात सही है। यदि सबन मतदाताओं में नाराजगी नहीं होती तो बेगूसराय, जहानाबाद, अरवल, इधर भोजपुर, ऐसे तमाम जिले हैं जहां जदयू इतना खराब प्रदर्शन नहीं करता। और उन्हें एक प्लेटफॉर्म दे दिया, उन्हें एक पार्टी दे दी चिराग पासवान ने, मिला तो कुछ भी नहीं, लेकिन नीतीश कुमार का हाँ हाँ वोट ट्रांसफर हो गया।
वोट ट्रांसफर हो गए वहां पर। जी।
तो सबन मतदाताओं की नाराजगी की वजह कुछ और भी थी, लेकिन जो उनकी गोलबंदी थी, जो कहा जाता है कि नीतीश कुमार का चुप्पा वोटर, चुप्पा वोटर ने वो कमाल किया कि Bihar में फिर से नीतीश कुमार हैं, Bihar में फिर से नीतीश कुमार हैं।
साइलेंट वोटर्स। जी।
देखिए, कई तरीके की बातें चल रही हैं रात से ही। आपने कल सुना रात में भूपेंद्र यादव गए, सुशील मोदी गए, मंगल पांडे गए, संजय जायसवाल गए। देखिए, मुझे नहीं लगता है कि कोई कंफ्यूजन की वजह है।
हम्म।
Bihar अब देखिए हड़बड़ी नहीं है। यदि महागठबंधन जीतता तो सरकार बनाने की हड़बड़ी होती।
जी।
एग्जिट पोल आते ही मुहूर्त निकलने लगे थे, पंडितों से राय ली जाने लगी थी, हाँ वो दोनों तरफ बन रहे थे, तो राय ली जाने लगी थी।
लड्डू बनवाए जा रहे थे। जी।
कहा जा रहा था कि धनतेरस और दीपावली के दिन ये सब कुछ हो जाएगा, शपथ ग्रहण हो जाएगा, लेकिन रिजल्ट आए तो आप सामने हैं।
हम्म, हम्म। जी बिल्कुल। अब एक और बात है, आपने रात की बात कही कि किस तरह से लोग मिलने जा रहे थे, वो सारी बातें अलग है, लेकिन जैसे जैसे वोट काउंटिंग हो रही थी, नतीजे निकल कर आ रहे थे, विपक्ष कह रहा था कि धांधली हो रही है, क्या ऐसा कुछ है सच में?
देखिए, जो हारता है वो बोलता है।
जी।
आज अशोक चौधरी Bihar प्रदेश जनता दल यूनाइटेड के कार्यकारी अध्यक्ष और इस पूरे चुनाव अभियान में नीतीश कुमार के साथ रहने वाले और पर्दे के पीछे से रणनीति गढ़ने वाले और जितने लोगों ने खंजर घोपे उसे चुपचाप सहने वाले नीतीश कुमार के साथ, उन्होंने एक बात कही कि अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप भी कह रहे हैं धांधली हुई है, ठीक है, Bihar में भी।
हम्म। जी। हम्म।
तो अब देखिए, अब जनादेश आ चुका है। अब रही बात जो कल रात को कही जा रही थी कि ये 12 वोट, ये 15 वोट, या फिर ये कहा जा रहा था कि किसी को बुलाया गया जीत का सर्टिफिकेट देने के लिए, फिर तमाम सारी चीज़ें हो गई। तो देखिए, अब ये सारी बातें देखिए, अब कोर्ट में जाकर आप चुनौती दीजिए। आप ये कह नहीं सकते कि चुनाव आयोग नीतीश कुमार के अधीन था।
हम्म। जी।
हाँ, लेकिन एक बात है, और ये ऐसा नहीं Bihar में पहली बार हो रहा हो, यह बात आप नहीं कर सकते हैं। आप यदि रिजल्ट देखेंगे तो कई ऐसे उम्मीदवार भी आपको दिखाई पड़ेंगे महागठबंधन के भी, जो बहुत नज़दीकी मुकाबले में चुनाव जीते हैं।
जी।
बात रही जहां तक बात कही जा रही थी हिलसा की, बात कही जा रही थी भोरे की, बात कही जा रही थी परिहार की, बात कही जा रही थी परबत्ता की। देखिए, ये आरोप और प्रत्यारोप हर प्रदेश में, भारत के हर प्रदेश में या भारत के हर चुनाव में लगते हैं। जब नज़दीकी मुकाबले होते हैं तो सत्ताधारी दल जो होता है ना, उसका थोड़ा सा पलड़ा तो भारी होता ही है।
परिहार में भी तो काफी मुकाबला बहुत कड़ा रहा वहां पर।
हाँ, अब देखिए, अब देखिए ना, अब हिलसा में 12 या 13 वोट का मामला है, आ, तो जहां भी सत्ताधारी दल होता है, तो ये नीतीश कुमार हों या लालू यादव हों या जिस किसी भी सरकार में ऐसी बातें कही जाती हैं।
जी।
लेकिन अब इसके कहने और मानने का कोई मतलब, क्योंकि चुनाव आयोग नतीजे घोषित कर चुका है, ठीक है ना।
जी।
अब आप हाईकोर्ट में जाकर चुनौती देते रहिए, इसका कोई मतलब तो बनता नहीं है।
जी। साल 2020 के चुनाव में बहुत कुछ बदल गया है। बीजेपी बड़े भाई की भूमिका में एक तरह से उभर कर आ गई है क्योंकि जेडीयू से ज़्यादा सीटें लेकर आई है। तो जो अभी सबका सवाल है, सबके मन में एक ही सवाल है कि क्या फिर से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार होने वाले हैं?
देखिए, मुझे तो लगता है कि Bihar में मुख्यमंत्री फिर से नीतीश कुमार होंगे, इसमें कोई शक शुबा नहीं है। भाजपा यह प्रतिज्ञा नहीं तोड़ेगी। नीतीश कुमार नैतिकता की बात कर सकते हैं, लेकिन उन्हें मना लिया जाएगा, यदि वे नहीं मानेंगे तब भी। देखिए, भाजपा प्रतिज्ञा नहीं तोड़ सकती है, नरेंद्र मोदी कह चुके हैं, अमित शाह कह चुके हैं।
जी। जी।
और Bihar में जो लोग महागठबंधन के खिलाफ थे, उन्होंने वोट जरूर दिया बीजेपी को, लेकिन यदि नेतृत्व क्षमता की बात करेंगे तो उनका भरोसा नीतीश कुमार पर ही अब भी होगा।
जी।
तो हमें लगता है कि नीतीश कुमार ही फिर से Bihar के मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। हाँ, अब एक बात उठ सकती है, डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी ही होंगे या कोई और होंगे, आ, सत्ता में हिस्सेदारी कितनी होगी?
नए दल भी एनडीए में शामिल हुए हैं।
हाँ देखिए, हम और वीआईपी, हम और वीआईपी जो खबरें आ रही हैं कि उनके जो जीते हुए विधायक हैं वो मंत्रिपरिषद के साथी बनेंगे।
जी।
यह भी खबर आ रही है कि मुकेश सहनी भले चुनाव हार गए हैं, लेकिन बिहार विधान परिषद का सदस्य बनाकर उन्हें मंत्रिपरिषद में शामिल कराया जा सकता है।
महागठबंधन में तो वो डिप्टी सीएम की मांग कर रहे थे।
नहीं देखिए, अब अलग प्लेटफॉर्म है, एनडीए है, वो खुद चुनाव हार गए हैं, लेकिन इस यह भी मानिए कि मुकेश सहनी का एनडीए में आना भी इस कड़ी लड़ाई में काम आ गया।
जी। हम्म हम्म हम्म।
मुकेश सहनी यदि अलग चुनाव लड़ रहे होते तो वो भी वोट कटवा बन गए होते, और वो वोट कटवा बनते तो वो एनडीए को ही नुकसान पहुंचाते।
जी।
और तेजस्वी यादव चाहते भी थे उन्हें, वे नहीं ये अनुमान लगा पाए थे, अनुमान लगा लेते तो मुकेश सहनी को नहीं छोड़ते। उन्हें लग रहा था कि यदि हम इन्हें छोड़ देंगे तो ये भी उपेंद्र कुशवाहा की तरह एक अपनी पार्टी के बूते चुनाव लड़ लेंगे। लेकिन अमित शाह ने तुरंत कैच कर लिया। आपको पहले भी मैंने बताया है कि जब मौर्या होटल में जो उपद्रव हुआ या मौर्या होटल में जो बातें हुई कि जिसके बाद मुकेश सहनी ने महागठबंधन से नाता तोड़ने का ऐलान कर दिया कि वो डाकबंगला चौराहा तक आए थे, तभी तक अमित शाह का फोन आ गया था।
जी।
तो बीजेपी ने, एनडीए ने ये कैच कर लिया कि यदि ये अलग आदमी चुनाव लड़ेगा तो नुकसान हमें पहुंचाएगा। तो वो भले चुनाव हार गए हैं, बड़ी बात है। आपने देखा कि लोकसभा के चुनाव में महबूब अली कैसर ने मुकेश सहनी को हराया और विधानसभा चुनाव में उनके बेटे ने उन्हें हराया, है?
जी। हम्म।
तो उनकी पार्टी को भी हिस्सेदारी मिलने जा रही है। अब विधानसभा अध्यक्ष कौन होगा यह भी सवाल होगा।
जी।
सत्ता आएगी तो सत्ता में, सत्ता तो आ ही गई है, सत्ता में जेडीयू के कितने मिनिस्टर्स होंगे, बीजेपी के कितने मिनिस्टर्स होंगे, ये तमाम सारे सवाल हैं। बारह विधान पार्षद मनोनीत किए जाने वाले हैं, उनमें किसकी संख्या कितनी होगी, ये सारे सवाल हैं।
जी।
लेकिन Bihar में फिर से नीतीश कुमार है और एक बात तो यह माननी होगी कि नीतीश कुमार के आते ही कानून व्यवस्था का कोई खौफ Bihar में नहीं बच जाता है।
जी।
लॉ एंड ऑर्डर तो ठीक ही रहेगा।
जी बिल्कुल।
गरिमा
तो कंफ्यूजन नहीं है, नीतीश कुमार ही Bihar के मुख्यमंत्री हो सकते हैं, होने वाले हैं।
होंगे।
जी बिल्कुल।
हाँ,
अब देखने वाली बात यह होगी कि जब मंत्रिमंडल का फैसला आता है तो एनडीए में भी नए दल शामिल हुए हैं, मुकेश सहनी को कहां भेजा जाता है और किस तरह से बंटवारा होता है मंत्रिमंडल का। आप Live Cities के साथ बने रहें, तमाम अपडेट्स हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लेटेस्ट अपडेट्स के लिए Facebook पेज को लाइक करें, साथ ही साथ आप हमें Twitter हैंडल पर भी फॉलो कर सकते हैं।
धन्यवाद।
धन्यवाद।